आइए दोस्तों जानते हैं भगवान भोलेनाथ को सावन का महीना इतना प्रिय क्यों है और इसके साथ ही जो लोग सावन सोमवार का व्रत करना चाहते हैं उन्हें किस विधि से व्रत करना चाहिए। दोस्तों, पौराणिक मान्यता है कि जब देवताओं और असुरों के बीच समुद्र मंथन चल रहा था तब समुद्र से विष का घड़ा निकला, लेकिन इस विष के घड़े को ना तो देवता ही लेने को तैयार हो रहे थे और न ही असुर। तब विष के प्रभाव को खत्म करने के लिए समस्त लोगों की रक्षा करते हुए भगवान भोलेनाथ ने इस विष का पान कर लिया था। भोलेनाथ ने विष का पान तो कर लिया, लेकिन विष के प्रभाव से भगवान भोलेनाथ का ताप बढ़ता ही जा रहा था। तब सभी देवताओं ने विष के प्रभाव को कम करने के लिए ही भगवान भोलेनाथ पर जल चढ़ाना प्रारंभ कर दिया था। तभी से भगवान भोलेनाथ का जलाभिषेक किया जाता है, उन पर जल चढ़ाया जाता है। और दोस्तों, इसीलिए कहा जाता है कि सावन के महीने में भगवान शिव का जलाभिषेक करना चाहिए और यही वजह है कि भगवान शिव को सावन का महीना बहुत प्रिय होता है। आइए दोस्तों जानते हैं सोमवार व्रत की पूजा विधि। दोस्तों, सावन के महीने में जो भी भगवान भोलेनाथ को श्रद्धा के साथ सच्चे मन से केवल जल ही अर्पित कर देता है, भगवान भोलेनाथ उस पर बड़ी आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं। और ऐसे में जो भी भक्त सावन सोमवार का व्रत रखते हैं, भगवान भोलेनाथ उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। इस दिन व्रत रखने वाले लोगों को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर अपने सारे दैनिक कार्यों को निपटा लेना चाहिए और उसके बाद स्नान करना चाहिए। स्नान करने के बाद साफ वस्त्र पहनकर सबसे पहले तो सूर्य देवता को जल अर्पित करना चाहिए। उसके बाद या तो आप अपने घर के मंदिर में पूजा कर सकते हैं या फिर आप किसी भी शिव मंदिर में जाकर पूजा कर सकते हैं। अगर आप शिव मंदिर में जा रहे हैं तो वहां भगवान शिव की जो भी मूर्ति है या फिर शिवलिंग है उसे आप साफ जल से अच्छी तरह धोकर साफ कर लीजिए। उसके बाद तांबे के लोटे में या फिर किसी दूसरे बर्तन में आप जल भरकर उसमें या तो आप गंगा जल भी मिला सकते हैं या केवल सादे जल से भी अभिषेक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, माना जाता है कि सावन के महीने में और खासकर सावन सोमवार में भगवान भोलेनाथ को गंगा जल जरूर अर्पित करना चाहिए। दोस्तों, अगर जल में डालने के लिए प्रॉपर सामग्री आपके पास नहीं है तब केवल सादे जल से भी भगवान भोलेनाथ का जलाभिषेक किया जा सकता है। शिवलिंग पर आप केवल सादा जल भी अर्पित कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कहा जाता है कि भगवान तो श्रद्धा के भूखे होते हैं। सबसे पहले पवित्र होना चाहिए आपका मन। सबसे पहले मन में श्रद्धा होनी चाहिए। अगर आपके मन में श्रद्धा है, आपका मन पवित्र है, तब आपकी पूजा भगवान जरूर स्वीकार करेंगे, चाहे आपके पास सामग्री का अभाव ही क्यों ना हो।
जलाभिषेक करने के बाद अगर संभव हो तो उन्हें सफेद फूल चढ़ाइए। अक्षत, अखंड चावल का प्रयोग आज के दिन भगवान भोलेनाथ की पूजा में करना चाहिए। इसके साथ ही भांग, धतूरा, सफेद चंदन, धूप के साथ साथ बेलपत्र भी अर्पित करने चाहिए। बेलपत्र कैसे अर्पित करने चाहिए दोस्तों, इसके बारे में एक अलग से वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आपको बेलपत्र किस तरह से तोड़ने चाहिए, बेलपत्र कैसे होने चाहिए, कितनी संख्या में बेलपत्र आपको शिवलिंग पर अर्पित करने चाहिए। इसके साथ ही शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करने का प्रॉपर तरीका जो मंत्रों के साथ होता है वो भी मैं आपको बताऊंगी। इसके लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिएगा। दोस्तों, इसके साथ ही आपको भगवान भोलेनाथ को कोई भी मौसमी फल जरूर अर्पित करना चाहिए। प्रसाद में आप चाहे तो फल रख सकते हैं या फिर कोई भी मिठाई का भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, वैसे तो नॉर्मली पूजा में आप कुमकुम रोली का प्रयोग कर सकते हैं, हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन भगवान भोलेनाथ की पूजा में आपको कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं जो भगवान भोलेनाथ को गलती से भी नहीं चढ़ानी चाहिए। देखिए दोस्तों, जो भी पूजा आप करते हैं, जो भी व्रत आप करते हैं, आपको सबसे पहले तो उस व्रत के बारे में या पूजा पाठ के बारे में, उस व्रत से संबंधित जो भी सामग्री है आपको उसके बारे में सही जानकारी पता होनी चाहिए। किस देवी देवता की पूजा किस तरह से करनी चाहिए, कौन सी चीजें अर्पित करनी चाहिए और कौन सी चीजें अर्पित नहीं करनी चाहिए। अगर आपको इन सब बातों की जानकारी है तब आपकी पूजा में किसी तरह की कोई भी बाधा नहीं आएगी। होता क्या है दोस्तों, अगर हम किसी जानकारी के अभाव में कोई भी ऐसी सामग्री भगवान को या देवी देवता को चढ़ा देते हैं जिसकी वजह से हो सकता है कि कोई अशुभ प्रभाव आपके घर में या आपके जीवन पर पड़ जाता है, तो ऐसा करने से सारी जिंदगी मन में एक संशय बना रहता है। तो दोस्तों, आपको भगवान भोलेनाथ की पूजा में क्या चीजें नहीं अर्पित करनी चाहिए इसका ध्यान आपको रखना है। भगवान भोलेनाथ की पूजा में कभी भी तुलसी का पत्ता प्रयोग नहीं किया जाता है, हल्दी का प्रयोग नहीं किया जाता है। इसके साथ ही केतकी का फूल कभी भी भगवान भोलेनाथ को अर्पित नहीं किया जाता है। रोली कुमकुम का प्रयोग भी भगवान भोलेनाथ की पूजा में नहीं करना चाहिए। भोलेनाथ को कभी भी नारियल नहीं अर्पित करना चाहिए। आप नारियल के पानी से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक तो कर सकते हैं, लेकिन कभी भी साबुत नारियल भगवान भोलेनाथ को अर्पित नहीं करना चाहिए, क्योंकि माना जाता है कि नारियल में माँ लक्ष्मी जी का वास होता है और भगवान भोलेनाथ तो अघोर ज्ञानी हैं। अगर आप अपनी की गई पूजा पाठ का, व्रत का पूरा फल पाना चाहते हैं तब आपको कुछ बातों का ध्यान पूजा में जरूर रखना चाहिए। दोस्तों, पूजा करते समय कोई भी ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए जिससे कि कोई भी संबंधित देवी देवता, कोई भी भगवान जी नाराज ना हो सकें। इसके साथ ही दोस्तों, भगवान भोलेनाथ की पूजा करते समय मन ही मन ओम नमः शिवाय मंत्र का जितना संभव हो उतना जाप करें। अगर आपको कोई भी मंत्र नहीं आता है तब ऐसे में आप केवल ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते रहिए, आपकी पूजा सफल मानी जाएगी। लेकिन दोस्तों, भगवान भोलेनाथ की पूजा में महामृत्युंजय मंत्र का जाप भी खासकर सावन के महीने में बहुत शुभ माना जाता है। इसके साथ ही आप शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं या सुन भी सकते हैं। भगवान भोलेनाथ की जब भी आप पूजा करें और खासकर व्रत के दिन पूजा करते हैं तब आपको ऐसे में कथा जरूर सुननी चाहिए। अगर आप किसी वजह से व्रत नहीं भी रख पा रहे हैं तब आपको दोनों ही समय सावन महीने के दिनों में सुनी जाने वाली जो भी व्रत कथा है उसे जरूर सुनना चाहिए। दोस्तों, आपको सावन सोमवार की सारी कथाएं मेरे चैनल पर डेली मिलती रहेंगी। इसके लिए मैं आपसे बता चुकी हूँ कि अगर आप जानना चाहते हैं कि किस देवी देवता की पूजा कैसे होती है, कौन सी व्रत कथा सुनी जाती है, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, एक और खास बात जो भोलेनाथ की पूजा से संबंधित है वो ये है कि जब भी महिलाएं या अविवाहित कन्याएं मंदिर में जाकर शिवलिंग की पूजा करती हैं तो आप पूजा तो कर सकते हैं, उन्हें फल फूल सामग्री भी अर्पित कर सकते हैं, लेकिन आपको किसी भी तरह से शिवलिंग को नहीं छूना चाहिए। दोस्तों, माना जाता है कि अगर अविवाहित कन्याएं या फिर विवाहित महिलाएं शिवलिंग को छूती हैं तो माँ पार्वती उनसे नाराज हो सकती हैं। इसलिए दोस्तों, आपको पूजा में इस बात का भी ध्यान रखना है। कभी भी आप शिवलिंग की पूरी परिक्रमा ना करें, क्योंकि दोस्तों यही नियम है कि शिवलिंग की परिक्रमा हमेशा आधी ही की जाती है। अगर महिलाएं शिवलिंग की पूजा कर रही हैं तब ऐसे में उन्हें शिवलिंग तो नहीं छूना है, लेकिन जितना भी शिव परिवार शिवलिंग के चारों ओर बना होता है उसकी पूजा आप कर सकती हैं। इस तरह सुबह की पूजा में आप भगवान शिव की आरती करने के साथ साथ अपना व्रत प्रारंभ कर सकते हैं। दोस्तों, दिन में आप केवल फलों का सेवन कर लीजिए, चाय पानी ले लीजिए, लेकिन ऐसा भी माना जाता है कि सावन के महीने में दूध का सेवन उन लोगों को नहीं करना चाहिए जो कि सावन महीने की पूजा करते हैं या फिर सावन के व्रत रखते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि सावन के महीने में भगवान भोलेनाथ को दूध अर्पित किया जाता है। दोस्तों, एक और खास बात का ध्यान उन लोगों को रखना है जो कि सावन महीने की पूजा करते हैं या फिर सावन सोमवार का व्रत रखते हैं। ऐसे में उनको जो भी शिवलिंग पर फल प्रसाद चढ़ा होता है उसे बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि कहा जाता है कि शिवलिंग पर चढ़ा हुआ प्रसाद व्रत करने वाले लोगों को कभी भी ग्रहण नहीं करना चाहिए, चाहे वो सावन के सोमवार हो, सावन का महीना हो या फिर महाशिवरात्रि या फिर शिव प्रदोष का व्रत जो भी लोग रखते हैं, प्रदोष व्रत, उन लोगों को कभी भी शिवलिंग पर चढ़ी हुई कोई भी पूजन सामग्री जैसे कि फल है या जो भी प्रसाद है वो नहीं खाना चाहिए। अगर आप व्रत प्रारंभ कर रहे हैं सावन सोमवार का, तो आपको जिस तरह का व्रत रखना चाहिए उसका संकल्प आपको पहले दिन ही ले लेना चाहिए। अगर आप इस दिन मीठे भोजन का संकल्प लेना चाहते हैं तो उसका संकल्प लीजिए। अगर आप मीठा भोजन सावन के सोमवार में नहीं ग्रहण कर सकते हैं तब आपको सेंधा नमक के प्रयोग का संकल्प अपने व्रत के पहले दिन ही लेना चाहिए। दोस्तों, कोई भी व्रत हो, कोई भी पूजा पाठ हो, आपको सबसे पहले प्रारंभ अपने संकल्प के साथ ही करना चाहिए। संकल्प आप किस मंत्र के साथ आसानी से कर सकते हैं, इसकी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करने वाली हूं। दोस्तों, आपको हर रोज मेरे चैनल पर सावन मास से संबंधित ढेर सारी जानकारियां मिलने वाली हैं और उम्मीद करती हूं आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में भोलेनाथ की जय लिखना मत भूलिएगा।